हलो दूस्तो, गूड मॉर्निंग, जैस याराम, कैसे हो आप सभी आई होग की सब अच्छे होगे, मैं भी एकदम मस्त हूँ, तो चलो सुरू करते हैं, आज के दिन के साथ एक नए व्लॉग की सुवात, आज है संकर चतुर्ती का व्रत मेरा, तो आप सभी लोगों को संकर चत चुके हैं, तो कहां लेके जा रहे हो आज, वन दिर लेके जा रहे हैं, तो मम्मी नास्त वगर बना रहे हैं अपने लिए, हम दोनों का तो फास्ट है, हमने बस दूद दिया है, तो हम लोग रेडी हो चुके हैं, बस चा रहे हैं अब हम, तो मम्मी तो रोटी बना रहे हैं से वहीं से आके मिलाऊंगी मैं दूती लेते हैं फिर हम चलते हैं सफर की ओ तो चलो बहुते हैं लॉग में हागी हम लोग पहुंचें अभी सुयाल खर्ग और यहां की सुंदरता वाव इतने अच्छे पहाड़ा है तो अच्छा सीर है आप लोग देख सकते हैं पीछे यू मैं ये देख संते हैं पहुत संदर संदर है जितना ही कैमरा केपटर नहीं करवा रहा है सामने से देखने पर बहुत ज्यादा संदर है ये क्सकते हैं यह उपर कुछी का type कि पहारा इतना पुछा आता है नब तो क्या उता है तो पेढ़ मैं से सोच ठीकि मैं पहार कर जाओ कर जाओ मेरी साधी पहारत हो भूग आता है यहार को जाता आप मुणेशने कैना मेरा तो मन नहीं करता छोड़ के जाने कि है MEMन नहीं करता तो यहां मुझे तो इतना अच्छा लगता है ना मैं यहां से इनके मामा की घर को भी जाते हैं पहले दिन हम आये थे यहां मैंने व्लॉक पिसूट किया था पर आधे रास्ते में मेरा फॉन खराब हो गया था तो फिर वीडियो निदल पाई और वीडियो डिलीट भी हो गई थी उते तो आज में दुबारा आई हूं यहां तो यहां से लोकेशन दिखारी हूं आपको बह गई रहने दो फोद किया तो अभी हम पहूंचे हैं खेती खान जाने वाले रास्ते में यहां से यवाली रोड जाती है मामा के घर को इनके मामा के घर को और यह उदर है इनके मामा का घर और यह देख सकते हैं आप इतना संदर सा सीन है हमको जाने है वह पहाड़ों के बिखने हो रहा सायल मंदित आई जंगल के उपर है सायल मंदित वही है ना उपर वाला इदनी हाँ हो ही यह लाग रहे है मंदिर है अभी थोड़ा दूर है सफर होगा 30-35 किलो मेटर और होगा सायद इतना थोड़ी होगा होगा बारा दे रगली मुठल हमसों कितना भी होगा अभी फर्स्ट टाइम जा रही हूं मैं तिदे मंदिर में मिलती हूं आपसे बहुत थंड़ा है लोग सूट करने मां हाथ काम जा रहे हैं अभी यहां पर दूप से करें थोड़ी देर फिर मंदिर में जाकी मिलते हैं आपसे कि अभी बहुत संदर गावा यहां के यहां पाला अभी भी नहीं सूखा है यह देखो रुपते रेको एक मंदि मिल गाए जाएं किसी के यहां लुंगे भी गहते हैं और हमारे साथ है करूल यह रहे यह देखो यहां के का सीन बहुत तगड़े सीन है यह देखो मतलब मजा आ गया मुझे तो आज बंदिर कर ट्रीप हमारा मसंद भूत पर जाने हाना है बहुत सुंदर सुंदर गाओ देखने को निद रहे हैं हमको अब आपने बता देना आपको वाला गाना से पूपता पलुपता लाति दाने हमको तो यह देखो एक पूपकर यह देखो जोस्तों हम लोग कहां आपको सिद्ध बाबा मंदिर के पास वाले रास्ते में हम लोग जा रहे हैं सिद्ध बाबा मंदिर में खेती खाल और हम रोड में पहुंच चुके हैं यहां देख सकते हैं यहां पीछे वेरे जंगल है पूरा बाजी बाजवाला जंगल है यहां जादा तर बाज के पेड यहां भी एक टी-garden है भूछ सारे टी-garden है यहांपे चाय बश्य लिखार टीहरा है अंताब वह टॉछी चोटे भौधे लिख रहे हैं यहांपे भूत सारे गाइफ पिछे साइट लगाये थे गाउंपे अगाउब और हम बस बहुत है वाल है को चल रहे हैं हम अभी पिछे से आ रहे हैं तरों तो हम पांशने हो बाइना बने रिना नौक में ऑफ दोस्तों हम लोग पुछ चुके हैं मंदिर वाले कच्चे रास्ते में इतनी डैंजर रोड है गांकी बहुत ज्यादा पिछे से देख सकते आप लोग बहुत तेड़ी मेड़ी रोड है, उबर थापड बहुत दूल भी उड़ रही है, तो बस मंदिर के बहुत करीम पॉँच चुके हैं हम, आप लोगों को दिखाती हूं, आखे, और दिखाती हूं के यह देखा रोड यांकी ऐसी है, कच्ची वाली, तो यह पहुंच चुके हैं हम श्कुराइन, जिक्षा। बापा की। यह पे बहुत सारा हिस्राथ नालुआ बहु पूंच चुके हैं हैं मंदिर में। फाइनली पहली बार मैं पहुँचुके हम मंदिर में। और यह रहा आगे जाके दिखाती हूं आपकोु decis हम लोग पहुंच्चुके हैं मंदिर के पास, यह है यह और यह है tarun तो और यह है पीछे मंदिर का g Labar तो हम प्रवेस करता है मंदिर में, आपको भी दिखाते हैं कि आ जहाऊ की आओ यह रहा मंदिर यह हमको हो गए हैं भेरब बाबा के दर्सानियां पर यह दोनों आ रही है साथ जनम साथ वचन साथ फिरों को तेरो मेरो बंधन हो साथ जनम साथ वचन साथ फिरों को तेरो मेरो बंधन कदी नी तूटा हाथ नी छूटा कदी ने तोटा हाथ ने छोटा जोलो जब परदेश तुम तु बटूई लगाए घुट घुटा घुट घुटा घुट घुटा घुट घुटा जायो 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 सब को आख्या घुट तुम फॉन से पीट्पी निगाओ वीडी बना हुट में अजरी मत्तर वाख्या जायो जायो तौक ऑफ हैं वहाँ यहाँ ऐस फोच्टेए यहाँ का मतला इस थ्थ्यास क्या हुआ इसकी माननिता कपसे मानी गई? माननिता बहुत समय हो गई, अब पीडियां बीद गई है क्या हो गई? नहीं, दूर-दूर से लोग कपसे आने लगे हैं? जब शीव मंदिर बने होगे तब सीव ही भाई भी भी बने होगे परानी समझ में गूंट मिला हुआ है इस मंदिर को दूर-दूर से कपसे आने लगे दर्सन करने के लिए? पुरानी कला करती थी बहुत बढ़िया था वो भी कम नी था पफर्गा जब बना होगा था तो पूरा चबुतरा चाल पफर लगा उसमें नेचुरिटी लगती थी उसमें तो हर चीज तो कंक्रीट में बन्दा आज कर दो अभी हुआ इस जैसे बुसको नहीं छेडा गया कभ पत्तर वेशी थी तो हुआ जाएं उसमें कोई मसीन भी नीटी को जार भी नीटा है कितनी महनत करी थी उसमें के आज इसमें काई इंसन ने अच्छा जी परेते रहते हैं आज जो बद्धे हो गए यहीं पचा साल हो गए हुआ जो जो थे देखो तो दोस्तो पंडित जी ने लका फुलका जितना उनको पता था उतना बताया आपको और हमें भी बस और तो जितने जो यहां के आसपास बुजूर्ग लोग होंगे उनके पास जाके पता सल सकता है कोई रिलेटिव होंगे किसी के यहां पर और किसी को पता भी होगा यहां के बारे में कि यह मंदिर कैसे बना तो आप लोगो को पता होगा हमें तो जितना पता है हमने पंडिवी से पूछा इनसे जानका रिली त तो अब फोटो सूट वगर करते हैं, उसके बाद हम निकलेंगे घर की और, तो थोड़ा फोटो सूट कर लेते हैं, फिर मिलते हैं आप से, हम लोग आ चुके हैं, दर्सन करके, जाहो सिद्ध बाबा की, सभी की मनों कामना पूरी करें, तो अब जाते हैं हमी घर को, हम लोग म और यहाँ देख सकते हूए, यहाँ गाड़ी साफ हो रही है, ऐसे ऐसे लोग रहते हैं इस दुनिया में और हमारे घर में अबता है अचे पहले भी करते थे यह संब से गढ़ी साफ? बहुत बार आश तक अच्छ बटल जब भी देखा थे गाडी साफ कर रहा है जूते साफ कर रहा होगा सच में औरकल समर आया थे उन से गह रहा है तेरे जूते कितना गंदे और वह की तो में पर आपक में वाधान था। अब सब को आपको पता हुना चाहिएगी, खाईर मंदिर में चाहिए है कोड़े तो इसान द्धा मि içi माइ रगता है तो गारी रास्ता में रोक की कहुं साफ करता है मुह साफ निए लेकिन गाड़ी सब्साफ.. इस तो फोटो सुट के लिए रूके ज़िए.. आज का लोग भी कितने अच्छे अच्छे कमेंट करने आपके लिए.. इनका पतियों बस विया.. तो आधो दो घैसे हम लोग फोटो सुट के लिए रूके हैं अभी.. कौन से जगह हमें नहीं पता और यहां पर हमको एक बंदर मिल गया है वहां मों देख बेजला रहा रहा हूं यह लाओ अल्ले देख मुस्तुम के हो ख़जा लग गया भीचार के ले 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 कोहन गो यह ले आजा को सोन के सुझा रहा हूं यह एक दोस्त चे एक इतला हूं और एक यह जोच न पौड़ रहा हूने लिए यह देखिए है लो गाईज वजा एक यह को सुन के बेच्टा हूं एक यह इतला बेच्टा हूं एक यह जोड़ने पड़गो आपना अपनों सरीर में और यहां चल लो फोटो सूट यह जोड़ने हां यह है हम लोग पहुंच चुके हैं घर और यहां पर अभी चल ला है फोटो सूट इतना धंडा हो गया ना पापर आज को तो बहुत ही खंडा हो जा रहा है मेरे बाद उड़के ऐसे हो गया है यह उन्हें खतरनाक हो गए मेरे बाल और यहां चल लाई नहीं होगा फोट यहां पर दूस्तो आपम लोग कहते हूं पापा को नील आते व्लोग में यह देख सकते हूं आज आप थास्माइसमा पे इनके पापा का हो रहा है फोटो सूट यह देखो पापा बहुत सरमी ले हैं इसा अप आज जी वरकी देख लो आज को में अट निक रहा लाव ए विख दो टो हम आएट मैं पाम कंचे जान पूरिगतने property 속 Philippines खाना वे थो हमारे बन चुका है और आप चांद कावेट है तो हुआ हुआ हो रही हुआ। क्योंकि पहला-पहला fast है मेरा तो पिछोड़ा वगर ओड़ना पड़ेगा मैंने तो ready होती हूँ साड़ी पहन्रियों मैं बहुत ठंडा हो रहा है देखते हैं sweater तो पहननी पड़ेगी बहुत ठंडा हो रहा है तो मैं तेयार हो जाती उसके बाद मिलती हूँ आप से ये तो must assist हुए है इनका तो ठीकी हुआ यार पर इन्नों ने भी मेरे लिए faster रखा है यार पूरे दिन भर ऐसी कोई बात नहीं है तो अभी ये आराम कर रहे हैं और मैं रेडी होती हूँ क्योंकि पूजा तो मैं नहीं करने पड़ेगी तो रेडी होते हैं फिर मिलती हूँ गाइस मैं होजी क्यों रेडी नॉर्मल रेडी हूई हूँ मैं जादा कुछ पेहना नहीं है क्योंकि बहुत जादा ठंडा हो रहा है मैंने ये artificial पहने हैं अभी तो अभी भूख भी लग गई है अब दिन भर तो मैं पूजा कर लेती हूँ उसके बाद मिलती हूँ आपसे ओके झाल चांद बहुत लेट आया साड़ेनो के बाद ही आया था चांद तो खाना वगर हमारा हो गिया है और बहुत जादा ठंडा हो रहा था बार बड़ी मुस्किल से पूजा करी बहुत जादा बहुत ही जादा ठंडा हो रहा था तो खाना वगर हमारा हो गिया है करती हूं और आई होब कि आपको आज का व्लोग पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नए नहीं लोग जो जुड़े हैं वो डोग कर देना और चो लोग ये व्लोग देख रहे हैं वो लोग भी लाइक कमेंट एंड सेयर कर देना तो इसे के साथ आज की व्लोग का एंड करती हूं मिलती हूं एक नहीं व्लोग के साथ अब तक के लिए बाई